हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G sixty two Android mobile phone में lift to wake setting को आप कैसे इनेबल कर सकते हैं और इस सेटिंग को इनेबल करने के बाद आप इसे कैसे यूज़ कर पाएंगे, आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पर हम जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो आपको यहाँ पर डिस्प्ले का ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। डिस्प्ले पर आपको इसे सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको डिस्प्ले के इस पेज में नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है ये lift to wake का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसके सामने ये बटन दिया हुआ है, इसके इस, इस पर आपको सिलेक्ट करना है और ये सेटिंग जो है इस तरीके से इनेबल हो जाती है। अभी ये lift to wake setting enable होने के बाद काम कैसे करती है मैं आपको बता देता हूँ। जब भी आपका मोबाइल फ़ोन कहीं पर भी टेबल पे या कहीं पर भी रखा हुआ होता है तो आपको सिर्फ अपने मोबाइल फ़ोन को उठाना है, सिर्फ उठाना है तो आपके मोबाइल फ़ोन की जो लाइट होती है वो आपकी ऑन हो जाएगी। ठीक है, आपको किसी भी बटन को दबाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मैंने आपको जो है ये तरीका एक बार फिर से दिखा देता हूँ। ये मैंने अपने फ़ोन को उठाया और ये मेरे मोबाइल फ़ोन की लाइट चालू हो गई। ठीक है, तो इस तरीके से ये lift to wake setting जो है काम करती है आपके Motorola G sixty two Android mobile phone में। अब मैं आपको जो है यहाँ पर इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ कि कैसे आप जो है इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में ढूंढ सकते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर आपको दिखाई दे रहा है सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन। सर्च सेटिंग पे आपको इसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है lift to wake. तो यहाँ पर हम जो है lift to wake यहाँ पे जो है टाइप कर देते हैं। तो देखिए हमने सबसे ऊपर जो है lift to wake यहाँ पर जो है टाइप कर दिया है। तो नीचे की साइड में ये ऑप्शन भी शो हो गया lift to wake का। जब ये ऑप्शन शो हो जाता है तो आपको इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। इससे होता क्या है कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग तक लेकर आ जाएगा और इस तरीके से इंडिकेट भी करने लगेगा इस कलर में। तो मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया कि आप lift to wake setting को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं और कैसे आप इस सेटिंग को जो है शॉर्टकट तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में ढूंढ सकते हैं।